अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं 9th Class Civics की Pairing Scheme शेयर करने वाली हूँ। इससे आप लोगों का Paper Pattern भी कवर होने वाला है, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी पता चलने वाले हैं एंड चैप्टर्स के पेयर भी पता चलने वाले हैं। सो, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि हमारा जो Civics का पेपर होता है 9th का, वो 75 प्लस मार्क्स का होता है, जिसमें से 15 प्लस मार्क्स के एम सी क्यूज़ आते हैं एंड 60 प्लस मार्क्स का subjective होता है। तो सबसे पहले हम एम सी क्यूज़ के बारे में डिस्कस करते हैं। टोटल 5 चैप्टर्स होते हैं। चैप्टर 1 से 2 एम सी क्यूज़ आएंगे, चैप्टर 2 से 3 एम सी क्यूज़, चैप्टर 3 से 3, चैप्टर 4 से 3 एंड चैप्टर 5 से 4 एम सी क्यूज़ आएंगे। सो स्टूडेंट्स, एम सी क्यूज़ डिस्कस हो चुके हैं। Then subjective आता है। Subjective में पहले सेक्शन 1 आएगा, शॉर्ट क्वेश्चंस का सेक्शन। सो क्वेश्चन नंबर 2 पहले आता है, जिसमें चैप्टर 1 एंड चैप्टर 2 का पेयर बन रहा है। चैप्टर 1 से 6 क्वेश्चंस आने एंड चैप्टर 2 से 3। टोटल पेपर में 9 क्वेश्चंस होंगे, आप लोगों को 6 अटैम्प्ट करने होंगे और इनके जो कुल मार्क्स होंगे वो 12 होंगे। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चैप्टर की बात की जाए तो सबसे पहले मैं उन स्टूडेंट्स की बात करूँगी जो एक्स्ट्रा चैप्टर्स अटैम्प्ट नहीं करना चाहते, वो उतने चैप्टर्स करना चाहते हैं जिनमें उनके क्वेश्चंस कवर हो जाएं, तो उनके लिए चैप्टर 1 है। मींस कि चैप्टर 1 से 6 क्वेश्चंस आने हैं। तो स्टूडेंट्स जो एक्स्ट्रा चैप्टर्स नहीं करना चाहते, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस नहीं प्रिपेयर करना चाहते, तो उनके लिए चैप्टर 1 इज़ बेस्ट। वो चैप्टर 1 को ही प्रिपेयर कर ले, इनमें ही उनके 6 क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। अब बात करें उन स्टूडेंट्स की जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो उनके लिए चैप्टर 2 भी साथ करना लाजमी है। मीन्स कि वो चैप्टर 1 एंड चैप्टर 2 इन दोनों चैप्टर्स को प्रिपेयर करेंगे, तो इनमें उन लोगों के 9 क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे और उनको पेपर में 6 करने हैं और वो एक्स्ट्रा भी क्वेश्चंस कर सकते हैं। देन क्वेश्चन नंबर 3 आता है। क्वेश्चन नंबर 3 में चैप्टर 3, चैप्टर 4 एंड चैप्टर 5 का पेयर बन रहा है। चैप्टर 3 से 6 क्वेश्चंस आने हैं, चैप्टर 4 से 1, चैप्टर 5 से 2। यहाँ पर जो स्टूडेंट्स एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रिपेयर नहीं करना चाहते उनके लिए चैप्टर 3 है, क्योंकि चैप्टर 3 से 6 क्वेश्चंस आ रहे हैं और यहाँ पे आप लोगों को चैप्टर 1 करना था और यहाँ पर आप लोगों ने चैप्टर 3 करना है। तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रिपेयर नहीं करना चाहते। अब बात कर लें उन स्टूडेंट्स की जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो बेसिकली आप लोग चैप्टर 3 तो करेंगे ही, तो साथ में चैप्टर 4 या चैप्टर 5 कर लें। अब यहाँ पर आप लोगों को इन दोनों चैप्टर्स में से सिलेक्शन करनी है, तो वो आपको आगे पता चलेगा कि आप लोगों के लिए यहाँ पे चैप्टर 5 बेस्ट है या चैप्टर 4 बेस्ट है। वो आप लोगों को मैं अगले क्वेश्चन नंबर 4 में बताऊंगी। इसमें भी 9 क्वेश्चंस होंगे टोटल, आप लोगों को 6 अटैम्प्ट करने होंगे और उनके जो कुल मार्क्स होंगे वो 12 होंगे। हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 में चैप्टर 4 एंड चैप्टर 5 का पेयर बन रहा है। यहाँ पर चैप्टर 4 से 7 क्वेश्चंस आने हैं एंड चैप्टर 5 से 2 क्वेश्चंस आने हैं।
मैंने कहा था कि आप लोगों को चैप्टर फोर एंड चैप्टर फाइव में से जो चैप्टर करना है वो चैप्टर फोर करना है, बिकॉज यहाँ पर आप लोगों का चैप्टर फोर वहाँ पर करने से यहाँ पर भी आप लोगों के क्वेश्चंस कवर हो जाते हैं। चैप्टर फाइव से आपको कोई मुनाफा नहीं मिलने वाला, क्योंकि वहाँ पर भी आप लोगों को चैप्टर फाइव से दो क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो वहाँ पर आप लोग चैप्टर फोर भी कर लेते हैं तो फिर भी आप लोगों के वहाँ पे क्वेश्चंस कवर हो जाते हैं। आप यहाँ पर भी चैप्टर फोर करेंगे तो यहाँ पर बेसिकली हो ही रहे हैं। सो यहाँ पर वो स्टूडेंट्स जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस नहीं करना चाहते तो उनके लिए chapters बन रहे हैं चैप्टर वन, चैप्टर थ्री एंड चैप्टर फोर। अब बात करते हैं उन स्टूडेंट्स की जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो उनके लिए जो chapters बन रहे हैं वो चैप्टर वन, चैप्टर टू, चैप्टर थ्री एंड चैप्टर फोर। बस आप लोगों के ये चार chapters करने हैं, आप लोग एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी पेपर में करने बैठ जाएंगे। बाकी जो दूसरे स्टूडेंट्स थे जिन्होंने एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रिपेयर नहीं करने तो उनके लिए थ्री chapters हैं, और जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रिपेयर करना चाहते हैं उनके लिए फोर chapters हैं। सेक्शन टू लॉन्ग क्वेश्चंस का सेक्शन है ये, जिसमें क्वेश्चन नंबर फाइव में चैप्टर वन से लॉन्ग आना, क्वेश्चन नंबर सिक्स में चैप्टर टू से, क्वेश्चन नंबर सेवन में चैप्टर थ्री से, क्वेश्चन नंबर एट में चैप्टर फोर से। बेसिकली ये सारे चैप्टर से ही लॉन्ग आने हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में चैप्टर फाइव से। टोटल फाइव लॉन्ग क्वेश्चंस होंगे, आप लोगों को थ्री अटैम्प्ट करने होंगे और उनके जो कुल मार्क्स होंगे वो ट्वेंटी फोर होंगे। अब जिन स्टूडेंट्स ने थ्री या फोर chapters करने हैं या सारे chapters करने हैं या कौन से मर्जी chapters करने हैं, तो उन स्टूडेंट्स के लिए ये है कि वो जिन chapters के शॉर्ट प्रिपेयर कर रहे हैं वो उन chapters के लॉन्ग भी प्रिपेयर कर लें, बहुत बेस्ट हो जाएगा, क्योंकि आप लोगों ने शॉर्ट की तैयारी की होगी तो लॉन्ग भी आप लोगों को ईजिली याद हो जाएंगे। जिन chapters के आप शॉर्ट करें उन chapters के ही लॉन्ग करें। सो स्टूडेंट्स, मैंने Pairing Scheme आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है, इससे आप लोगों का Paper Pattern भी कवर हो जाएगा, इंपॉर्टेंट chapters भी आप लोगों को पता चल चुके हैं।